हाई गाईज वेलकम बैक टो मैं चैनल आज एक हम न्यू ट्रेन को कवर करने आए हैं जिसका नाम है पोर बंदर उजफरकुर एक्सप्रेस ट्रेन नमबर 19270 जो बिहार के मजजफरकुर से चलती है गुजरात के पोर बंदर के बीच में ये एक वीकली ट्रेन है जो हफते में सिर्फ दोई दिन चलती है संडे और मंडे को गुजफरकुर से और तीसरे दिन अपनी जर्णी को खतम करती है गुजरात में पोर बंदर स्टेशन पर ये अपनी जर्णी के दोरान 46 गंटे 30 मिनट लेती है और 36 मेजर स्टेशन पर रुकती हुई चलती है अपनी जर्णी के दोरान अपनी जर्णी के दोरा चलाई जाती है डिस्टेंस की बात की जाए तो 2445 किलोमेटर का डिस्टेंस लगल करती है 46 गंटे और 30 मिनट में एवरेज स्पीड 53 किलोमेटर की और मैक्सिमम स्पीड 110 किलोमेटर कुथी में गंटे की दी हुई है अभी आई सीफ कोचे से दोरा चलाई जाती है ट्रेन मुझा फरकुर से पोर बंदर तक इसको डबलो टीपी फोर डीडीजर लोकोमोटिव लेके जाता है हाल्ट की बात की जाए तो 36 हाल्ट पर रुकती है 2445 किलोमेटर करती है 46 गंटे 30 मिनट में इसकी पहली सर्विस चार अक्टोबर 2016 को दी स्टार्ट हुई थी आग से 16 साल पहले इस ट्रेन में पैंट्रिकार का कोच लगा हुआ है तो खाने पीने की आपको कोई दिक्कत नहीं होगी आपको कोच कमपोजिशन की बात की जाए तो एक एसी फरस्ट दो एसी सेकंड छें एसी थर्ड और नौ स्लिपर के कोचिस आगे और पीछे एक एक जनरल कोचिस इसमें लगते हैं अगर हॉल्ट्स की बात की जाए तो मेजर हॉल्ट्स इसके मुझफर पुर के बाद बाबुदाम मोतिहारी गोरक पुर लकनौ शाजांपुर बरेली औरादाबाद दिल्ली जंक्शन कुडगाउं रिवाडी जैपुर अजमेर आबुरोड राजबूर जामनगर और लास्ट में पौर बंदर में अपनी जर्मी को पत्म करती है इसी ट्रेन का नाम मोतिहारी एक्सप्रेस की रखा हुआ है अगर एक शेरिंग की बात की जाए तो दू ट्रेनों के साथ इसके रेक शेरिंग होती है शालिमार पोर बंदर सूपर फास्ट एक्सप्रेस और दिल्ली सराइरो लासुप और पोर बंदर की बीच में चलने वाल की सूपर फास्ट एक्सप्रेस कोच कम पोजिशन की बात की जाए तो एक बार मैं आपको फिर बता देता हूं इंजन के बाद SLR उसके बाद एक जनरल का कोच एक एसी फरस्ट दो एसी सेकंड छैसी ठर्ड पैंट्री कार एक और नो स्लीपर की कोचे उसके बाद फिर लास् जिसमें SLR SLR बता दूँ अगर आपको नहीं बता तो SLR वोगता सेकंड क्लास सेटिंग को जिसमें लगेज और प्रेक मैंड होता है यह नो स्लीपर की कोचेश कैसी लगी दोस्तों यह वीडियो प्लीज कमेंट में बताईए अगर आप और कोई ट्रेन के वीडियो भी देखनी हो तो प्लीज वो भी कमेंट में बताईए थेंक्यू सो मच फॉर वाचिंग बाई थेंक्यू